आप जानते हैं कि जब कोई यज्ञ होता है तो उस यज्ञ में पूर्ण आहुति दी जाती है और पूर्ण आहुति के समय मंत्र बोला जाता है कि पूर्ण में से पूर्ण जोड़ोगे तो पूर्ण बचेगा, पूर्ण में से पूर्ण निकालोगे फिर भी पूर्ण बचेगा। ये कॉन्सेप्ट इन्फिनिटी का है। जो मैथमेटिक्स को जानते हैं वो भली भांति समझते हैं कि अगर इन्फिनिटी में से कोई चीज हम निकालते हैं या कोई चीज जोड़ते हैं, <coughs> व्हाट रिमेन्स इज इन्फिनिटी। तो हमारे ऋषियों के पास जो ज्ञान था उनको अनंत का ज्ञान, इन्फिनिटी का ज्ञान प्राप्त था और उन्होंने कहा कि अनंत में से कुछ भी निकालो, अगर ये संसार की रचना भी अनंत से हो जाए तो भी इन्फिनिटी रहेगी और इन्फिनिटी में सारा संसार भी जुड़ जाए तो भी वो इन्फिनिटी रहेगी। यही कॉन्सेप्ट फिजिकल वर्ल्ड का कॉन्सेप्ट अलग है और पैराफिजिकल वर्ल्ड का जो पराभौतिक संसार है उसका अलग है। फिजिकल वर्ल्ड में हम कहते हैं क्रिएशन है, डिस्ट्रक्शन है, हम रचना करते हैं और विनाश होता है। आपने देखा होगा दवाई बनाई जाती है, उस पर लिखा होता है मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट। ये अब बनाई गई और इतने महीने के बाद ये एक्सपायर कर जाएगी, खराब हो जाएगी। <coughs> हम पुल बनाते हैं, पुल की भी एक्सपायरी डेट होती है। हवाई जहाज होते हैं, उनकी भी एक्सपायरी डेट होती है, उस समय के बाद वो सेफ नहीं रहता है। बसें होती है, उसकी भी एक्सपायरी डेट होती है। <coughs> तो संसार में जो चीज बनी है उसका नाश भी होगा। और फिजिकल वर्ल्ड में हम देखते हैं परिवर्तन हो रहा है, प्रोग्रेस हो रही है, उन्नति हो रही है, हम आगे बढ़ रहे हैं।
पर आध्यात्मिक जगत में भगवान कहते हैं कि इसका ना जन्म होता है ना इसका नाश होता है। जब अर्जुन ने कहा भगवान से कि मैं इतने लोगों को मारूंगा, इतने लोग मारे जाएंगे, इतने लोगों की हत्या होगी, उसमें कितने बहनों के भाई होंगे, कितने नारियों के पति होंगे, कितने माताओं के बेटे होंगे, ये सब मारे जाएंगे। भगवान कहते हैं अर्जुन, शरीर जो पैदा हुआ है वो मरेगा। कैसे उपमा देते हैं? जैसे आप लोग इस सम्मेलन में आए हैं तो अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आए हैं। कुछ समय के बाद वो जब कपड़े मैले हो जाएंगे तो आप उन्हें उतार करके दूसरे कपड़े पहनेंगे। तो भगवान कहते हैं ऐसे ही मनुष्य का शरीर है। आदमी पुराने वस्त्र को त्याग करके नया वस्त्र धारण करता है, आदमी पुराने शरीर को त्याग करके नया शरीर धारण करता है। पर जो आत्मा है, नैनम छिंदंति शास्त्राणि ननम दहति पावका न चैनम क्लेदंति तापो न शोषति मारुत। हे अर्जुन, वो आत्मा अजर अमर और अविनाशी है। जो साइंस के विद्यार्थी होंगे वो जानते हैं that energy is neither created nor it is destroyed. Energy जो शक्ति होती है, ना उसका जन्म होता है ना उसका मरण होता है। और इसीलिए हमारे साइंस ने कहा ये पृथ्वी कैसे बनी, उसके बारे में बहुत से वैज्ञानिकों ने बहुत सी बातें कही, हमारे शास्त्रों में भी बहुत सी बातें कही गई हैं, पर वैज्ञानिक एक कंक्लूजन पर आए हैं कि अरबों साल पहले there was a big bang. अंग्रेजी में उसको बिग बैंग कहते हैं, हिंदी में उसका हम ट्रांसलेशन करेंगे तो जिसको हम कह सकते हैं एक बहुत विशाल, बहुत बड़ा नाद हुआ, नाद से संसार प्रारंभ हुआ। बैंग को हम नारद, नाद कह सकते हैं। उसके बाद जो एनर्जी प्रभावित हुई, उस एनर्जी के अंदर जो न्यूट्रॉन्स थे, उस एनर्जी के अंदर जो पॉसिट्रॉन्स थे, जो उसके अंदर चार्ज था, वो अपने अपने ढंग से चलने लगा और हमें मॉलिक्यूल्स के रूप में, स्ट्रक्चर के रूप में, एटम्स के रूप में, और ये सब चीज़ें धीरे धीरे विस्तार में आई।
But that was the purest form of energy. उसके बाद बिग बैंग के बाद विस्फोट हुआ, उसके बाद ये प्लैनेट्स बनते चले गए। इस प्रकार की बहुत सी बातें कही गई। और जो पहला बिग बैंग हुआ उसको फिजिक्स उसको स्टडी करती है, भौतिक शास्त्र। उसके बाद जब केमिकल्स डेवलप हुए, उसके अंदर जल प्रधान था, जल के अंदर प्लैंकटन्स पैदा हुए और उसके अंदर हरकतें हुई, प्लैंकटन पैदा हुआ, जीवन हुआ, तो उसको हम केमिस्ट्री कहते हैं, रसायन शास्त्र स्टडी करते हैं। और शालिग्राम होता है जो नेपाल में गंडक नदी से प्राप्त होता है, जिसमें यह माना जाता है कि जो कॉन्शियसनेस, जो चेतना प्रकट हुई, उसका इम्प्रिंट, उसका एक चिन्ह आपके शालिग्राम में है। तो कहते हैं कि चार ram है जगत में, तीन ram व्यवहार, एक ram तत्वसार है, तिनको करो विचार। चार कौन कौन से ram है? तो कहा प्रथमो शाली ram है। शालिग्राम जो होता है वो एक फॉसल होता है, और जब पृथ्वी जलमग्न थी तो उस फॉसल के अंदर जो जीव पैदा हुआ, एमोनाइट्स पैदा हुआ, उसका चिन्ह होता है उस पत्थर में। तो उसको ये मानते हैं कि भाई जब विष्णु भगवान का चरण है तो प्रथमो शाली ram है। और उसको चरण इसलिए माना जाता है कि वहां जीवन का प्रारंभ हुआ, चेतना का प्रारंभ हुआ, कॉन्शियसनेस का प्रारंभ हुआ। तो प्रथमो शाली ram है, दूजो पारस ram, दूसरे परशुराम जी हुए। यहां के मंदिर में भी परशुराम जी ने उसको स्थापित किया। तो प्रथमो शाली ram है, दूजा पारस ram, तीजे राजा ram है, चौथे आत्म ram. रमय निरंतर आत्मा सब घट आठों याम, वाही ते संतन धरो ram ताही को नाम। उसको ram इसलिए कहा गया कि सबके हृदय के अंदर वो रमण करता है। It is omnipresent. ऐसी कोई जगह नहीं है जहां वो ना हो। There is no place on earth, there is no place in heaven जहां पर वो नहीं है। ऑमनी प्रेजेंट है, व्यापक है। और व्यापक होने के लिए उसको जो सबसे छोटा पार्टिकल है, एटम है, एटम के अंदर भी एनर्जी रूप में उसको विद्यमान रहना होगा। इसीलिए आपने देखा होगा कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स परिक्रमा करते हैं, बीच में उसमें न्यूट्रॉन है और प्रोटॉन है। तो वो जो शक्ति इलेक्ट्रॉन्स को घुमा रही है, जो बड़े विशाल स्तर पर इस सोलर सिस्टम के अंदर सारे ग्रहों को घुमा रही है, वही जर्रे जर्रे के अंदर विद्यमान है। इसलिए कहा जर्रे जर्रे में है झांकी भगवान की, किसी सूझ वाली आंख ने पहचान की।
सूझ वाली आंख होनी चाहिए और सूझ वाली आंख ज्ञानी सदगुरु महाराज के पास जाने से प्राप्त होती है। भगवान कृष्ण सांदीपन ऋषि के आश्रम में जाते हैं, भगवान ram विश्वामित्र के पास जाते हैं। संतों का हमेशा गुरु के पास जाना, कबीरदास जी स्वामी रामानंद के पास जाते हैं और जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ तो कहते हैं गुरु पैया लागू, नाम लिखाए दीजो रे गुरु पैया लागू। तो सदगुरु महाराज जो भंडार होते हैं, आपने देखा होगा कि हम घर बनाते हैं और घर से ऊपर सबसे ऊपर जो स्थान होता है वहां पानी की टंकी बनाई जाती है। पानी की टंकी क्यों बनाई जाती है ऊपर? क्योंकि ग्रेविटी से पानी, गुरुत्वाकर्षण से पानी फ्लो करता हुआ नीचे आता है। इसलिए सरकार भी चाहती है कि बड़ी-बड़ी पानी की योजना बने पर ग्रेविटी से बने, क्योंकि बिजली नहीं होगी, पंप नहीं चलेंगे तो पानी नहीं आएगा। ऐसे ही सदगुरु महाराज होते हैं। गुरु को कीजिए दंडवत कोट कोट प्रणाम, कीट न जाने भृंग को गुरु कर ले आप समान। गुरु महाराज को इसलिए प्रणाम करते हैं कि जैसे पानी की टंकी से पानी बहता हुआ आता है, ऐसे ही गुरु महाराज को प्रणाम करने से ऊपर से ज्ञान का प्रवाह होते हुए हमें प्राप्त होता है। और गुरु महाराज क्या करते हैं? अपने समान कर लेते हैं, अपने समान ज्ञानी बना देते हैं, विद्वान बना देते हैं। तो ये यहां पर आप लोग धार्मिक हैं, शास्त्रों का स्वाध्याय करते हैं और इन्हीं शास्त्रों के अंदर वो सार छुपा हुआ है, ज्ञान की बात छुपी हुई है। इसलिए भगवान रामचंद्र जी विजय प्राप्त करने के बाद जब अयोध्या में आते हैं तो सारे अयोध्या वासियों को बुलाते हैं और एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज वो देना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट संदेश देना चाहते हैं। जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी राष्ट्र के नाम संदेश देते हैं, ऐसे ही भगवान ram ने भी जनता जनार्दन को संदेश दिया। और उस संदेश में भगवान रामचंद्र जी कहते हैं, और रहूं एक सो गुप्त मत सभी कहूं कर जोर, शंकर भजन बिनहि नर भक्ति न पावहि मोर। हमारे दरबार में एक रामायणी जी थे, अभी रामायणी जी हैं और बहुत रामायण के मर्मज्ञ हैं, कंठस्थ है रामायण। उनको आप एक श्लोक कहीं से, एक चौपाई कहीं से शुरू करेंगे, वो उसको समाप्त कर देंगे।
तो बिहार में उनको जगह जगह जब रामायण की कथा होती थी तो उनको बुलाया जाता था, वो रामायण की कथा करते थे। तो एक प्रेमी के संपर्क में आए, satsang हुआ, प्रेमी ने एक ही बात कही कि भाई रामायणी जी, आप रामायण बड़े सुंदर तरीके से सुनाते हैं, गा करके सुनाते हैं, लोग प्रभावित होते हैं। मैं तो केवल एक बात पूछना चाहता हूं कि भगवान ने जब सब अयोध्यावासियों को बुलाया और कहा, एक हाथ जोड़ के कहा कि एक गुप्त मत है, सभी कहूं कर जोर एक गुप्त मत, तो गुप्त मत क्या है? तो रामायण जी सोचने लगे कि भाई जो कुछ हम जानते हैं, जो कुछ किताबों में लिखा है, जो प्रकट है वो तो प्रकट है, वो गुप्त तो है नहीं। जो कुछ लिख दिया वो तो प्रकट है। एक कहूं एक सो गुप्त मत सभी कहूं कर जोर, हाथ जोड़ करके भगवान निवेदन कर रहे हैं, तो वो तो भाई गुप्त है, छुपा हुआ है, तो क्या होगा? तो उनके अंदर उत्सुकता बढ़ी। अपना ज्ञान तो उनका था, अपार ज्ञान था, पर उस अपार ज्ञान से उन्होंने उसको क्लाउड नहीं किया। यह नहीं कहा साहब मैं जानता हूं शंकर जी का तो नाम शंकर जी है, ओम नमो शिवाय या ओम नमो भागवत वासुदेवाय, या जो भी नाम आप भगवान के उच्चार लो, हजारों नाम हैं। ये बात नहीं कही, पर उनकी समझ में ये बात आ गई कि भगवान एक गुप्त मत की बात कर रहे हैं और ये सारी चीजें तो प्रकट है, लिखी हुई है, तो गुप्त मत क्या होगा, वो तो छुपी हुई चीज है, प्रकट नहीं है। तो उनके अंदर जो ज्ञान था उसकी वृद्धि की जागृति हुई कि भाई मैं जरा और जानूं। आपने देखा होगा कि चीनी यात्री हिंदुस्तान में आया, चीन के यात्री आए, भारत का भ्रमण किया, लिखा, नालंदा गए, हरिद्वार गए, जगह जगह गए। आपने अंग्रेजी की किताबों को देखा होगा तो उसमें अंग्रेज चित्रकार लोग जाते थे, जहां जाते थे वहां का चित्र भी बनाते थे और ट्रैवल्स के बारे में लिखते थे। आपने मार्को पोलो के बारे में सुना होगा कि मार्को पोलो ने कितनी लंबी यात्रा की। कोलंबस के बारे में सुना होगा, वास्को डिगामा के बारे में सुना होगा। कोलंबस तो भारत की खोज में निकलते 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 अमेरिका पहुंच गया, क्यूबा पहुंच गया। और अमेरिका की धरती पर उसने जब लाल लाल लोगों को देखा, जो उन्होंने लाल मट्टी लगा रखी थी, उसने कहा यही इंडियंस हैं और उनका नाम रेड इंडियंस रख दिया। तो अमेरिका में आप देखेंगे वहां के जो आदिवासी हैं या वहां के जो लोग रहने वाले हैं, अमेरिकन इंडियंस हैं, उनको रेड इंडियंस कहा जाता है।
वास्को डिमा डिगामा भारत पहुंचा। तो इनके अंदर खोज की एक प्रवृत्ति थी कि हम जानें, देखें, समझें। पहले तो धरती को समतल माना जाता था, बाद में जब लोग जहाज से चलने लगे तो लोगों को पता चला कि नहीं, ये पृथ्वी गोल है। और इसीलिए हमारे एजुकेशन में कहा जाता है भू, भू माने होता है धरती, भूगोल। ज्योग्राफी को क्या कहते हैं हिंदी में? भूगोल, अर्थात पृथ्वी गोल है। कई इसके एक्सपेरिमेंट्स हुए, मैं उस पर नहीं जाऊंगा। तो जानने की एक प्रवृत्ति होती है कि हम उसको जानें, एक्सपेरिमेंट करें, और यही प्रवृत्ति ने पाश्चात्य जगत को आगे बढ़ा दिया, क्योंकि वो एक्सपेरिमेंट करते हैं। चंद्रमा में क्या है, चंद्रमा की धरती कैसी है, क्या हम वहां कॉलोनाइज कर सकते हैं, क्या हम रह सकते हैं। अब मार्स की तरफ जा रहे हैं, तो उनकी एक भावना रहती है कि हम ज्ञान को प्राप्त करें, दे सीक नॉलेज। तो ऐसे ही रामायण जी के अंदर भावना थी कि भाई जिस चीज को मैं नहीं जानता, जो गुप्त है उसको मैं जानूं। तो और हूं एक सौ गुप्त मत सभी कहूं कर जोर, शंकर भजन बिनहि नर भक्ति न पामई मोर। आपने देखा होगा सती ने जब रूप धरा, सीता जी का रूप धर लिया, भगवान की पहचान करना चाहती थी, भगवान को जानना चाहती थी, वो नहीं जानती थी कि भगवान क्या है। तो पहचान करने के लिए सती, अ, सीता का रूप धारण किया और ram जी के पास पहुंची। तो ram ने कहा, माता तुम यहां क्या कर रही हो? चेहरे शक्ल से तो वो सीता लग रही थी, पर उनको सीता ना कह करके अपनी अर्धांगिनी ना समझते हुए उनकी वास्तविकता कि हे मां आप यहां क्या कर रही हैं। और सती का भ्रम दूर हुआ। शंकर जी के पास पहुंची। शंकर जी ने कहा, भाई क्या हुआ, आपने परीक्षा ले ली? कहा नहीं नहीं, मैं आपकी बात को मान लिया। जब शंकर जी ने दिव्य दृष्टि से देखा तो शंकर जी ने देखा इन्होंने तो माता सीता का रूप धारण किया। तो उसी समय उन्होंने सती को तिलांजलि दे दी, त्याग कर दिया। तो कितनी अगाध श्रद्धा थी शंकर जी के अंदर। और शंकर जी भी ध्यान करते हैं, समाधि में बैठे रहते हैं, ध्यान करते हैं। आपने हमारे संतों को देखा होगा कि पद्मासन लगा करके और आंख मूंद करके ध्यान करते हैं और उनके हाथ में आकाश मुद्रा होती है, जिसको हम कहते हैं अपने मन का और शब्द का मेल। जो सुप्रीम एंटिटी है उससे जब हमारा कनेक्शन हो जाता है, जैसे आपका नेटवर्क जुड़ जाता है तो उसमें एक साइन आ जाता है कि नेटवर्क जुड़ गया, लकीरों का साइन आ जाता है। ऐसे ही ये एक साइन है कि I am connected with the supreme being. जो नाम है प्रभु का उससे मैं कनेक्ट हो गया हूं। तो लोग ध्यान करते हैं, संसार को नहीं देख रहे हैं, अपने अंदर प्रवेश करके अपने अंदर जा रहे हैं। तभी कहा अपन को आप ही में पायो, शब्द ही शब्द भयो उजियारो, सतगुरु भेद बतायो, अपन को आप ही में पायो। तो हमने अपने आप को संसार में नहीं पाया, अपने अंदर ही पाया। और इसीलिए कबीरदास जी कहते हैं, मृगनाभि कुंडल बसे मृग ढूंढे बनमाए, ऐसे घट घट ब्रह्म है। आप ये मत समझो that you are without that supreme entity, आप माइनस हो, नहीं। हम जाते हैं मंदिर में, क्यों जी भगवान मिलेंगे, पर आप तो स्वयं मंदिर हो। मन मंदिर तन भेष कलंदर घटी तीरथ नामा, एक शब्द मेरे प्राण बसते हैं, बहु जन्म नहीं आवा। तो कबीरदास जी कहते हैं कि कस्तूरी की तरह, जैसे कस्तूरी का मृग कस्तूरी को ढूंढता है, इसी प्रकार से ऐसे घट घट ब्रह्म है। प्रत्येक हृदय के अंदर ब्रह्म है, वो एनर्जी है। अगर मोबाइल फोन काम कर रहा है तो प्रत्येक मोबाइल फोन में बैटरी है। विदाउट द पावर सोर्स आपका मोबाइल काम नहीं करेगा। आपकी बैटरी खत्म हो गई तो फिर से एक तार लगा देते हैं बाहर से, एक बैटरी पैक लगा देते हैं। तो जब तक सोर्स से आप उसे जोड़ेंगे नहीं, वो मोबाइल फोन काम नहीं करेगा। ऐसे ही संतों ने कहा, ऐसे घट घट ब्रह्म है। ब्रह्म इसलिए है कि वो आपको एनर्जाइज करता है। आप जो बोलते हैं, सुनते हैं, आपका ब्रेन कंप्यूटर की तरह काम करता है, कंप्यूटर से भी फास्ट काम करता है। थिंकिंग प्रोसेस तो आदमी के पास है, कंप्यूटर के पास थिंकिंग प्रोसेस नहीं है। कंप्यूटर कैलकुलेट कर सकता, थिंक नहीं कर सकता। तो ये विशेषता मनुष्य के पास है। और इसीलिए कहा ऐसे घट घट ब्रह्म है, दुनिया जानत ना है, दुनिया जानती नहीं है। और उसको जानने के लिए हमें खोजना होगा। जिन खोजा तिन पाइयां गहरे पानी बैठ, मैं बावरी खोजन गई रही किनारे बैठ। तो जिसने डुबकी लगाई उसको मोती प्राप्त हुआ। तो ये एक मौका, अपॉर्चुनिटी हमें मिली है। और satsang प्रवचन आपने बहुत सुने होंगे, पर satsang के अंदर सत्य को जानना, सत्य का संग करना, सत्य से कनेक्ट करना, ये सद्भावना सम्मेलन में ही समझाया जाता है और सुनाया जाता है।
तो ये एक बड़ा सुंदर मौका है, हमारे धर्मशास्त्रों का निचोड़ है। और आपको पता है, कहा गया है कलमल ग्रसे धर्म सब लुप्त भय सदग्रंथ। कलिकाल ने, ये कलिकाल का ऐसा समय है कि कलिकाल ने सारे सदग्रंथों को छुपा दिया। कलमल ग्रासे, ग्रास माने खा लेना, कलमल ग्रासे धर्म सब लुप्त भय सदग्रंथ, दंभिन नजमत कल्प कर प्रकट कीने बहुबंत। और अहंकारी लोगों ने नाना रास्ते बना दिए, अनेक अनेक रास्ते बना दिए। इसीलिए आरती में हम गाते हैं, नाना पंथ जगत में निज निज गुण गावें, सबका सार बताकर गुरु मार्ग लगावे। महापुरुष सबका सार बताते हैं, डिफरेंशिएशन नहीं बताते, वो सबका एसेंस बताते हैं, लोगों को बांटते नहीं हैं। तो गुरु महाराज सबका सार बताते हैं, एसेंस बताते हैं, और उसी एसेंस पे हम टिके हुए हैं। ये देखिए, ये मैदान है, हम सब इस मैदान पर बैठे हैं। ये तंबू बड़े-बड़े पिलर्स लगे हैं, ये मैदान पे लगे हैं। तो मैदान इसका आधार है, फाउंडेशन है। ऐसे ही प्रभु का जो नाम है, प्रभु की जो शक्ति है, वो हम सबका आधार है, और उस आधार को हमें जानना चाहिए। हमारी जीवन की यात्रा, बहुत कुछ हम अचीव करेंगे, पर उस यात्रा का लक्ष्य यह है कि हम अपने आप को पहचानें और जानें। नहीं तो सारे संसार को जानने के बाद भी अगर हमने अपने को नहीं जाना तो हमने कुछ नहीं जाना।